हम आज के अपने सब्जेक्ट पर बात शुरू करें उससे पहले आपसे दो छोटे-छोटे सवाल पूछना चाहता हूं, जिसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दें तो अच्छा होगा। पहला सवाल, क्या हम जब भी कोई दवा खाते हैं तो वो हमें फ़ायदा पहुंचाने के अलावा कोई नुकसान भी पहुंचाती है? दूसरा, यदि कोई दवा लंबे समय तक खाई जाती है तो क्या वो हमारी उम्र घटा देती है? हाँ या ना में इसका जवाब आप दे सकते हैं। आप अपने जवाब कमेंट बॉक्स में लिखिए और मैं अभी हाजिर हुआ पाँच सेकंड। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Nutrition Guru Sanjeev Pandey और आपका बहुत स्वागत है आज की चर्चा में, जहां हम बात करने वाले हैं हिंदुस्तान में Medicine के क्षेत्र में जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हुए हैं उसके बारे में। जी हाँ, Medicine के क्षेत्र में ये कोई नई Medicine का ईजाद नहीं हुआ है, किसी नई बीमारी की Medicine नहीं खोजी गई है। ये जो लेटेस्ट न्यूज़ है ये मेडिसिन्स पर बैन के बारे में है। क्या आप जानते हैं पिछले 10 साल में यानी 2014 से 2024 तक हिंदुस्तान में 499 मेडिसिन्स को बैन कर दिया गया है और इसमें से 156 इसी साल बैन हुई हैं। दोस्तों, इस कड़ी में जो सबसे लेटेस्ट न्यूज़ है उसमें 56 ऐसे ड्रग्स हैं, ऐसी मेडिसिन्स हैं, दवाइयां हैं जिनको इमीडिएट इफेक्ट के साथ बैन कर दिया गया है। और ये वो दवाइयां हैं जिनके नाम हर एक कॉमन मैन जानता है। ये वो दवाइयां हैं जो लोग बिना प्रिस्क्रिप्शन के ही जाकर दुकानों पर ओवर द काउंटर खरीद लेते थे। दोस्तों, पिछले वीडियो में अगर आपने ध्यान दिया होगा, लीवर पर जब मैंने बात की थी तो मैंने आपको बताया था कि भारत में 5 लाख से अधिक लोग हर साल खुद से खरीद कर खाई गई दवाओं के कारण मौत के मुंह में समा जाते हैं। ये वही दवाइयां हैं, ये वही दवाइयां हैं जो ओवर द काउंटर बिना किसी प्रिस्क्रिप्शन के लोग खुद ब खुद खरीद के खाया करते हैं। क्या आपको नहीं लगता कि इन 5 लाख मौतों में ये दवाइयाँ जो नकली हैं, जो घटिया किस्म की हैं, जो बेसिक स्टैंडर्ड टेस्ट पास नहीं कर पा रही हैं, इनका भी रोल रहा होगा? ये दवाइयाँ उन लोगों ने इसीलिए खाई होंगी कि वो अपनी ज़िंदगी बचा के रख सकें, कि वो स्वस्थ रह सकें। लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि इन्हीं दवाइयों के कारण आज वो दुनिया में नहीं है? कौन जिम्मेदार है इन मौतों का? दोस्तों, हम एक ऐसे देश में रह रहे हैं जहां दवाइयों के भरोसे हम नहीं रह सकते, सरकार के भरोसे हम नहीं रह सकते, दवा बनाने वाली कंपनियों के भरोसे हम नहीं रह सकते, टेस्टिंग लैब्स के भरोसे हम नहीं रह सकते।
हमें अपनी सेहत के लिए खुद ही जिम्मेदार होना होगा। इनमें वो सब बड़ी बड़ी कंपनियां शामिल हैं। इन दवाइयों में जो बैन की गई हैं उनको बनाने वाली लिस्ट में वो सब बड़ी बड़ी कंपनियां शामिल हैं जिनके आप नाम जानते हैं। और हैरानी की बात यह है कि उसके अंदर जो दवाइयां हैं वो वो हैं जो हर कॉमन मैन यूं ही मुंह से बोलकर मांग लेता है। Pan D, paracetamol tablets, paracetamol injections, ये ऐसी दवाइयां हैं जो कोई भी जाकर के खरीद सकता है। इसमें डायबिटीज़ की दवा शामिल है, इसमें हाई ब्लड प्रेशर की दवा शामिल है, इसमें बुखार की, सर्दी जुकाम की, दर्द की दवाएं शामिल हैं और इमीडिएट इफेक्ट से बैन कर दी गई हैं। दोस्तों, इन 156 दवाइयों में 63 जो हैं वो सिर्फ विटामिन्स और मिनरल्स और फैटी एसिड, यानी कि जो पोषण के नाम पर दी जा रही थी, जिन्हें Nutrition के नाम पर दिया जा रहा था। मैं आपको ये लिस्ट दिखाता हूं, देखिए ये सारी। कई बार जब लोगों को हड्डियों की कुछ दर्द की शिकायत होती है, उनसे बात करता हूं तो वो कहते हैं कि हम तो शेल कैल खाते हैं। सुना होगा भी आपने भी ये नाम, बैन कर दी गई है। इसे लोग बड़ी प्राउडली खाते थे कि एक अच्छी महंगी Calcium खा रहे हैं, वो Calcium बैन हो गया, विटामिन सी बैन हो गया, विटामिन ए बैन हो गया। बड़ी हैरानी की बात है। आज से सजग नहीं हो जाएंगे तो शायद फिर आगे दोबारा आपको मौका भी ना मिले। दोस्तों, अपनी ज़िंदगी की बागडोर अपने हाथ में लीजिए। हम एक ऐसे देश में रहते हैं जहां हमारे स्वास्थ्य की जिम्मेदारी हमारी खुद की है। इसके लिए जो सबसे आसान तरीका है वो ये है कि हम इस बहस तक जाएं ही ना कि दवा असली है कि नकली है कि घटिया क्वालिटी की है। क्यों ना हम एक ऐसी जीवन शैली अपना लें, क्यों ना हम एक ऐसा लाइफस्टाइल अपनाएं जो हमें इन दवाओं से दूर रखे। मैं अपने वीडियोस में बार बार आपके साथ ऐसे तरीके डिस्कस करता रहता हूं जो आपको एक हेल्दी डाइट और हेल्दी लाइफस्टाइल के साथ एक हेल्दी लॉन्ग लाइफ दे सकते हैं। तो दोस्तों, अपने स्वास्थ्य का ख्याल खुद रखिए। हमारे लिए एक चिंता का विषय इसलिए है कि ये जो एक सौ एक सौ छप्पन दवाओं वाली जो लिस्ट लास्ट में आई है अभी, इसमें मैंने आपसे कहा 63 तो सिर्फ Nutrition के नाम पर बिक रही थी। इस भ्रम में मत पड़िए कि ये दवा कंपनियां आपको नेचुरल, ऑर्गेनिक वगैरह वगैरह, हर्बल, ये सब नाम लेकर के बेवकूफ़ बना रहे हैं सिर्फ आपको। अब से समझ जाइए, अपने स्वास्थ्य की जिम्मेदारी खुद लीजिए। हेल्दी लाइफस्टाइल के साथ और अच्छी न्यूट्रिशियस डाइट के साथ स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद।
तो अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और अपनी राय कमेंट्स में अवश्य दें। दोस्तों, हमारे चैनल से संबंधित सभी महत्वपूर्ण जानकारियां इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं, जैसे कि आप हमसे कैसे संपर्क कर सकते हैं प्रिस्क्रिप्शन बनवाने के लिए और हमारी राय लेने के लिए अपनी किसी भी दिक्कत परेशानी के बारे में। Thank you.